हेलो फ्रेंड्स नमस्ते मैं शिमाई दिलिप खोड़कर आपका शेड्स ओफ शिवा में स्वागत करती हूँ तो फाइनली हम लोग आज जाने वाले हैं रुद्रेशवर और ऐबाउट में दस मंथ से जब से लॉक्डॉन शुरूअ तब से मैं घरवल्लों के पीछ पड़ी हुग हुग कि मुझे रुद्रेशवर जानी है तो फाइनली हम जा रहे तो चले करदे शुआ रुद्रेशवर झाल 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 तो कुछ इस तरह से हम लग पहुच गया है रुद्रेश्वर पे अब यहाँ से आगे हमारी गाड़ी नहीं जाएगी तो हम लोग यहाँ पर गाड़ी लगा के आगे जाने वाले हैं तो हम लोग अब जाने वाले हैं मंदिर के तरफ तो हम लोग यहाँ पर अब जा रहे हैं चल्टे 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 टेश्टे नहीं टो दो भोगे सकते हैं जड़ से घंट सबस्टेशननल पांसे याँ वियना दोग स्टाइब याँ वियना यूप वियना यूर यूर अगर आप बाइक से आते हो तो आपकी बाइक यहां तर गाएगी और फिर इसके आगे आपको जाना तो पैदा लियोगा हम लोग अभी आधे रस्ते आ गए है और हम लोग यहां पर बहुत पसीना पसीना हो रहे है तो अभी और आधा रस्ता हमें बागे है तो चलो आगे जाते हैं तो हमें अभी जर्ने का आवाज आ रहा है हम लोग बहुत पास आ गया है बहुत चड़के तो चलो हम लोग अभी जर्ना देखते हैं यह बहुत कम हो गया है अभी बट आप देख सकते हो आप देख सकते हैं यह इतना प्यारा सा जर्ना है वह बहुत बड़ा रहता है एक्चुली हम लोग रॉंग सीजन में आया है अगर पहले आते थे तो बहुत अच्छे से हमें जर्ना मिलता था और यहां से बहुत सारा पानी रहता है पूरे आजू आजू में कर दो कि अईले हम लोग वाट इन मंदीर इसमें कोच गाएं अभी इप आरा सा जोता सा यहां पर रास्ता यंदर जाने के लिए तो चली हम लोग जातने मंदिर झाल झाल तो हम लोग आ गए यहाँ पर हमने अंदर जाके देखा कैसे अच्छा खुश्चुरत रास्ता है पिर अंदर जाके गनेश जी की मुर्धी है शंकर जी की पिंड है तो हमने वहाँ पर पंडी चीन से पूचा तो वह बोल रहे थे कि हाँ पर की इंदू आता है हर रोज रात मे जाएंगे आगे व्यटावाणी फोल तो हम लोग आ गाए वापस अपनी कार के पास अभी हम लोग जा रहें वेतावाणी फोल यहां से कुछ चारपास किलूमेटर ही दूर है बट आपने रास्ता देखा है कि रास्ता कैसा है तो हमें बहुत सारा टाइम लगने वाल है आपने सिर्फ एक धान रखना है कि आप छोटी वाली कार में नहीं आओगे आप ग्राउंड क्लियरंस अच्छी हो वैसी कार में आओगे या स्पोर्ट्स कार में आओगे तो आपको ये इजी जाएगा तो अभी इस पैरे से पैरेट पोडों से भरे रास्ते से हम लोग जा रहे हैं वेतारवाडी फोर्ट तो वेतारवाडी फोर्ट एक ऐसा फोर्ट है जिसको किसने बनाया कब बनाया क्यों बनाया ये किसी को भी पता नहीं बट फोर्ट एकदम बड़ा और पूरे तरह से सोच समझ के बनाया हुआ फोर्ट है वहाँ पे उपर पानी तेल रहने के लिए ऐसे सब व्यवस्ता बहुत अच्छे से की हुई दिखाई देती है अभी और हम लोग अभी नीचे से उपर जा रहे है तो ये नीचे से फोर्ट दिखाई दे रहा है चलि अभी हम लोग जाते हैं सीधे फोर्ट पे ये जो मेंडोर है इसे जंजाडा दर्वाजा बोलते हैं और वेतारवाडी फोर्ट के नीचे ही बहुत बड़ा वेतारवाडी डैम भी है कि वोड़ी फोर्ट बोड़ागा रहा है तो यह था वेतावडी फोर्ट इसका नाम वेतावडी इसके जो नीचे एक नाव है वेतावडी तो इसके उपर से इसको नाम दिया गया है वेतावडी किसी को पता नहीं है ये पोट इसमें वांदा को पांदा इसले इसके गाओ का नाम यहां पे दिया गया है और यह है हर्दा घाट में सोई गाओ से कुछ दस किलोमेटर आगे है और अंगाबाद जाते टाइम और हम लोग पूरा उपर नहीं गए बिकॉस वहां पे बहुत सार अब नहीं दिखाई दे रहा था तो हम लोग अभी वापस दीचे आ गए है और अभी हम लोग जा रहे है रिटन घर पे तो भाई गाइज से यू नेक्स्ट वीडियो